देखे ग्रामी न्यूज यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और जाने कौन आएगा तुम्हारे पीछे बस ये बताने को कि तुम्हारी मा अरे मा मालूम नहीं गव मा का तसकर ये है यही वो शक्स है जो मा को कहीं और ले जाकर बेच आता है कहें फिर ये भीड जागेगी किसी बाप को बेटे से प्यार करता दे ओ प्यार कितना भी पाक हो भीड भयानक रूप ले लेगी तुम बेबस कितने भी हो जाओ भीड को फर्क नहीं पढ़ने वाला तुम लाख चिलाओ कि मैं तसकर नहीं तुम कितना भी बताओ कि वो सहमा लड़का मेरा बेटा ही है लेकिन भीड में जो भरा हुआ है तबाही उस पर है ये तुम्हारी गलतियों का सबब है कि तुम इस भीड के चंगुल में आफसे हो भीड का क्या उसे मारने के अलावा बहुत से काम है कुछ इसमें सायद धर्म के ठेकेदार भी होंगे कुछ रोज नुकड पर खड़े होकर ना जाने कितने ही अज़ते आते जाते गिनते होंगे कुछ शार पुरेद जगत के भी होंगे और कुछ गली के आवारा होंगे लेकिन भीड में शामिल है वो बे नाम है वो बेशकल हैं तुम आज बेबस हो उनके हाथों मरने के लिए ना जाने अभी और कितने मरने वाले हैं कोई अपना भी हो सकता है उस भीड में जो भीड के भयावे रूप से डर कर चुपचाप हो गया हो तुम्हारा जो हस रहे इस भीड न किया है कहीं मेरा भी न कर बैठे गमगीन तो बहुत हैं खबर ये पढ़ने वाले बार-बार पूछते हैं सरकार इस पर करती क्या है मगर अगले ही पल भीड का हिस्सा होकर खुद से ये पूछना ही भूल गए कि अरे इस शक्ष को मौत की नीद सुलाने वालो ये तो बताओ इसका कसूर क्या है कुछ अंजान थे चौराहे पर मार खाते इंसान से कुछ सोचते रहे कि आरे जब वो पकड़ा गया तो हम वहां क्यों नहीं थे कुछ तो बस इतने परिसान थे कि हम बस उस शक्ष को बस एक हाथ ही मार पाए वो मर गया किस्सा खत्म हुआ बे नाम भीड घर को लोट गए अब बारी थी कल के अख़बार में ये ख़बर छपने की सायद पढ़ेंगे इसको वो लोग भी जो कल शामिल थे भीड के हिस्सेदारी में लिखेंगे कुछ लोग सोसल मीडिया पे अफसोस है मुझे कि माप लिचिंग रुक नहीं रही मगर उनको मालूम नहीं बे नाम भीड हर जगे शामिल है सोसल मीडिया पर बजार की धमा चौक पर और नुकड़ वाले हलवाई की दुकान पर ये बे नाम भीड ही है जो अपनी शकल किसी इंसान को दिखाती नहीं है ग्रामी निउस में आज के लिए इतना है मुझे दीजिये इजाजत नमस्कार